Books That Speak में आप सभी का स्वागत है हिंदी बालभारती आठवी कक्षा एडिशन है 2009 साल की सुनते है कहानी बीमार ना होने का दुख ये कहानी लिखी है लतिफ गोंगी कहानी का वाचन असावरी दोशी कहानी के लिए आभार महराष्टर राज्य पाठ्य पुस्तक निर्मिती और अभ्यास्क्रम संशोधन मंडल पुने प्रस्तुत पाठ में मानव की स्वाभाविक प्रवृत्यों को दर्शाते हुए अपनी और आकरशित करने की ललक को सरल शैली में प्रस्तुत किया गया है बीमार आदमी सहानुभुती का पात्र होता है उसे देख कर लोग ट्रेन में अपनी सीट तक छोड़ देते हैं बसों में लोग खड़े-खड़े सफर करते हैं और बीमार आराम से बैठा होता है मैंने कई बार कोशिश की कि मैं बीमार हो जाओ एक बार तीन लीटर दूद पी गया सोचा था सुबे डाइरिया हो जाएगा पत्नी को सेवा का अवसर मिल जाएगा घर पर मित्रों की भीड जमा हो जाएगी लोग हमदर्दी से पूछेंगे कल शाम तक तो आप भले चंगे थे अचानक कैसे बीमार होगे कोई कहेगा मौसम ठीक नहीं चल रहा है जरा खाने पिने में थोड़ा परेज रखे उस समय मेरी स्थिती सभा के अध्यक्ष की होगी एक बीमार अध्यक्ष और स्वस्थ सभाग की मेरी अध्यक्षता मैं पेट में उड़ती मरोड को अपने चहरे पर उभारूंगा और बड़ी दिलेरी से कहूंगा इंसान का शरीर हाड मासका है बीमारी का क्या भरोसा कभी भी आ जाए लेकिन मुझे बड़ी निराशा हुई तीन लिटर दूद मेरे पेट में पच गया तब मुझे ऐसा लगा कि जैसे मेरा पेट किसी राक्षस का पेट है जो खाता हूँ सब हजम हो जाता है मैंने पतनी से रात को कहा था जी मिचला रहा है लगता है तबियत खराब होगी वो बड़ी खुश हुई बोली लेट जाओ जी मैं सिर दबाए देती हूँ लेकिन इसके पहले कि मैं लेटता एक जोर की उल्टी हुई सारा दूद निकल कर बाहर आ गया और बदन में फूर्ती आ गई मेरे एक पड़ोसी है घर पर आये बेसन के भजिये बने थे मैं तो चार छे प्लेट खा गया था लेकिन उन्होंने एक लगुपत्री का सा छोटा भजिया उठाया और बोले मुझे बेसन सूट नहीं करता मुझेल से एक भजिया खाया था और साथ दिन तक बिस्तर पर पड़े रहे दस्त धारावाहिक रूप से चलते रहे और नौबत यहां तक आ गई कि शरीर में पानी की कमी की स्थिती में उन्हें कई बोले ग्लूकोज लग गया आफिस से बड़े साहब देखने आ गए आफिस के सभी बाबू रोज आकर पूछते तबियत कैसी है कितनी सुखत स्थिती थी उनकी वो बिस्तर पर लेटे सेब अंगूर खाते रहे और एक मैं किस्मत का मारा हूँ जो खाता हूँ हजम कर जाता हूँ चाहता हूँ कि एक बार बीमार पड़ू लेकिन खुदा मेरी सुनता ही नहीं मेरा एक पडोसी सीडिया चड़ते हुए फिसल गया और उसकी टांग तूट गई पत्नी बोली कितना अच्छा होता जी कि तुम्हारी टांग तूट जाती मैं अपने नाजुक हाथों से उस पर आंबी हल्दी और चूने का लेप लगाती अंगीठी गरम करके सेख लगाती पच्चीस वर्ष होगे शादी के समय जो आंबी हल्दी लाए थे वैसी की वैसी पड़ी है लेकिन मैं तो जनम की दुखिया हूँ जाने कब खुदा मेरी सुनेगा मैं तो पीर फकीरों की मिन्नत करती हूँ मैं पड़ोसी को देखने गया सोचा इनसे सीडियों से गिरना ही सीख लूँगा वो बिस्तर पर लेटे थे और उनकी पतनी सेवा में हाजिर थी मुझे देखकर उनका सीना गर्व से फुल गया मानो कहना चाहते हो तकदीर वालों के पैर तुटते है तुम जैसे नामाकूल क्या बीमार पड़ेंगे एक साहब को सुभा सुभा चीक आ गई उन्होंने अपने नीजी सचिव से कहा आज मैं बीमार हूँ कोई काम नहीं करूंगा सिवाए मिलने वालों के किसी को अंदर ना आने दिया जाए मैंने पतनी से कहा पडोस से नस की डिब्बी ले आओ मुझ लेकिन कोई चीक नहीं आई पतनी बोली कोशिश करो हिम्मत से काम लो खुदा ने चाहा तो एका चीक तो आही जाएगी लेकिन जब डिब्बी खतम होने को आई और एक भी चीक नहीं आई तो पतनी फिर निराश हो गई मुझसे उसका दुख देखा नहीं गया मैंने धाग की एक बत्ती बनाई और उसे नाक में दूर तक ठेल दिया सुरसुरा हट हुई और एक ऐसी जोर की चीक आई की सारा महला गुंज उठा पतनी बोली खुदा का लाख लाख शुकर है अब तबियत कैसी है लगता है तुम्हें सर्दी हो गई है डाक्टर को बिलाती हूँ ची की शुरुवात अर्थात आखिर में निमोनिया हो जाती है आपको कही कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा वो भागती हुई पडोस के बंगाली डाक्टर के घर पहुँची घबराई हुई पसीने से लत्पत और डाक्टर का दर्वाजा पीटने लगी डाक्टर सहा बीबी से गप्पे मार रहे थे नौकर से कहां देखो कौन है कह दो आज डाक्टर सहा बीमार है मरीज को देखने नहीं जाएंगे पतनी निराश होकर लोटी मैं रसोई घर में बैठा गुलगुले खा रहा था उसने मेरी और देखा और दहाड मार कर रोने लगी मुझे लगा कि जैस उसे मेरे बीमार ना होने का दुख उसे जिन्दगी भर भोगना पड़ेगा इसे कहते है हास्य व्यंग कहानिया लेखक श्रीमान लतीव घोंगी हास्य व्यंगकार है तो और ऐसी बहुत सी कहानिया सुनने के लिए Books That Speak इस चैनल पर जरूर आईएगा यूट्यूब पर और अलग-अलग पॉड्कास्टिंग चैनल पर वेबसाइट www.booksthatspeak.com मिलते हैं अगली कहानी में बाई बाई शुक्रिया